आज के इस वीडियो में हम भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास किताब से ही फिर देखेंगे कि बोर्ड परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न आ सकते हैं, उनको डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न हम लेंगे कि कृषि विपणन क्या है, किसानों को उनके उत्पादकों को बेचने में किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ये पहले भी बहुत बार बोर्ड बोर्ड की क्लासेस में ये क्वेश्चन आ चुका है। कृषि विपणन एक प्रक्रिया है जिसमें देश भर में उत्पादित कृषि उत्पादों का संग्रह, भंडारण, प्रसंस्करण, परिवहन, बैंकिंग, वर्गीकरण और वितरण शामिल है। इसमें केवल कृषि विपणन का मतलब यही नहीं है कि आपने जो किसान ने जितना भी उत्पाद किया उसको बाजार में जाके बेच दिया, पर ये उन्हीं सब प्रक्रियाओं का एक योग है जिसमें संग्रह भी आता है, भंडारण भी आता है, प्रसंस्करण भी आता है, परिवहन भी आता है, बैंकिंग भी आता है, वर्गीकरण और वितरण शामिल है। तो संग्रह जैसे जब जब खेती हो जाए तो उसके बाद जो अनाज का संग्रह, फिर उसका भंडारण, कहाँ भंडारण करना है उसका, फिर उसकी प्रोसेसिंग और उसकी ग्रेडिंग, परिवहन कि कहाँ से किस गाड़ी से कहाँ तक इसको ले जाना है, बैंकिंग कि अगर जो वितरण के लिए आपको जो जो हेल्प चाहिए, पैसा चाहिए, वो बैंकिंग के द्वारा आपकी हेल्प मिलेगी। फिर वर्गीकरण, वर्गीकरण में आपको ग्रेडिंग करनी पड़ती है, हर हर तरह का अनाज का आपको अलग करना पड़ता है, अच्छे किस्म का अनाज अलग और उससे थोड़ा इंफीरियर क्वालिटी का अलग, और फिर उसमें वितरण भी शामिल है। तो कृषि विपणन से तात्पर्य उन सभी क्रियाओं से है जिनका संबंध कृषि उत्पादन का किसान के खेत से अंतिम ग्राहकों तक उपलब्ध करने में प्रयुक्त की जाती है। तो जैसा कि मैंने बताया, जितनी भी विधियाँ इसमें जो लगती है वो सारी विधि जो है वो मिलके ही कृषि विपणन बनाती है। कृषि विपणन जो है, जिसको हम agricultural marketing भी कहते हैं, के अंतर्गत वे सभी सेवाएँ जानी जाती है जो कृषि उपज को खेत से लेकर उपभोक्ता तक पहुँचाने में प्रयुक्त होती है। अब प्रश्न के दूसरे भाग में आते हैं कि कृषि विपणन की कमियाँ या दोष क्या है। सबसे पहली जो कमी है, यातायात की सुविधाओं का अभाव। आज भी जो है देखा जाए तो कई गांवों में ऐसा है जहाँ परिवहन की सुविधा नहीं है, अर्थात वहाँ पर अधिकांश सड़कें जो है कच्ची हैं और जो मोटर वाहनों के लिए ठीक नहीं है। तो इसलिए क्या होता है कि जब मोटर वाहन नहीं चल सकते तो किसान को मजबूरन जो है धीमी गति से चलने वाले परिवहन जैसे बैलगाड़ी वगैरह, इनसे जो है उनको अनाज ढोना पड़ता है, जिनसे क्या होता है उनको काफ़ी नुकसान पहुँचता है। तो यातायात यातायात की सुविधाएँ जो है उनका अभाव एक बहुत बड़ी समस्या है। दूसरा है मध्यस्थों की उपस्थिति।
मध्यस्थ कौन होते हैं? जो बिचौलियों के के रूप में भी हम उनको जानते हैं। कृषि बाज़ार व्यवस्था में किसान तथा उपभोक्ताओं के बीच मध्यस्थ काफ़ी ज़रूरी होते हैं। ये ज़रूर है कि दोनों के बीच में कृषि बाज़ार व्यवस्था में जो है मंडी और उसमें मध्यस्थ की तो ज़रूरत है, पर जो हाल की बाज़ार व्यवस्था है, इसमें इतने ज़्यादा मध्यस्थ हो चुके हैं, उनकी संख्या इतनी ज़्यादा हो गई है, जिस कारण से किसानों से उपभोक्ता तक कृषि उत्पादों में पहुँचने तक उनकी कीमत में कई गुना वृद्धि हो जाती है। हर लेवल पर उनको कुछ ना कुछ पैसे देने पड़ते हैं और दाम जो होता है, उनका जो जो लागत है जो है, बढ़ते रहती है। अर्थात लास्ट में जो क्या होता है, उपभोक्ता बाज़ार में जो भाव चुकाते हैं, उसकी तुलना में किसानों को बहुत कम दाम मिलता है। उसमें सारा पैसा कहाँ चले जाता है? वो बिचौलियों के पास। और जो किसान जो असली जो जो उपज उगा रहा है, उसको जो है, उनके मुकाबले जो है, बहुत कम पैसा मिलता है, बहुत कम उस उपज का भाव मिलता है। तो जो है, मध्यस्थों की उपस्थिति कुछ ज़रूरी है, पर जो है, इतने ज़्यादा मध्यस्थ हो चुके हैं, बीच में इतने ज़्यादा बिचौलिए हो जाते हैं, जिससे कि उनकी जो असली कीमत जो होती है, वो किसान को नहीं मिल पाती। फिर इसकी तीसरी कमी में देखते हैं कि संग्रहण सुविधाओं का अभाव, कि भारत में ऐसे भंडार का अभाव है जहाँ पर किसान अपनी उपज को कुछ समय के लिए रख सके और भाव अपने हित में आने तक प्रतीक्षा कर सके। कि जैसे ही अब क्या होता है कि एक समय होता है इतना कि पूर्ति बहुत ज़्यादा होती है, जब पूर्ति ज़्यादा होती है, उसकी सप्लाई बहुत ज़्यादा है उपज की, तो किसान को जो है उपज का असली दाम नहीं मिल पाता। और अगर वो किसान उसको बचा के रखे आगे के लिए तो वो फ़सल जो उसकी ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए जो कोल्ड स्टोरेज होते हैं, जो वेयर हाउसेज होते हैं, वहाँ पर उनकी सुविधा जो है ऐसे भंडार करने की सुविधा का अभाव है। तो इसलिए जो गाँव में बसे किसान जो हैं, अपना निजी भंडार सुविधाएँ जो उनके पास है, जैसे मिट्टी व बाँस के बने बर्तन आदि हैं, उसमें रखना पड़ता है उनको। अगर, अगर उसमें रखते हैं तो उसमें कीटाणु और सीलन जो है उसमें लग जाती हैं और उससे उपज की सुरक्षा नहीं हो पाती। फलस्वरूप कृषक को अपने उपज को शीघ्र ही बेचने के लिए बाध्य होना पड़ता है। जब वो किसान शीघ्र ही इसको बेचेगा तो क्या होगा, उसको वो दाम जो उसको मिलना चाहिए, जो भाव उसको मिलना चाहिए, वो भाव नहीं मिल पाता। तो इसलिए जो है संग्रहण सुविधाओं का अभाव भी जो है, जो कृषि विपणन की बहुत बड़ी समस्या है। फिर आता है साख सुविधाओं का अभाव। अभी भी देखा जाता है कि जो रिमोट गाँव जो हैं, विलेजेस हैं, वहाँ पर जो है किसानों को ऋण के लिए सरल व्यवस्था नहीं पाई गई है। तो किसानों को अगर ऋण की सरल व्यवस्था हो जाती तो क्या होता कि उनको जो भी बीच में विपणन के जो जितने भी कार्य हैं, जितने भी स्टेप्स हैं, उसमें बहुत पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो वो पैसा जो है उनको नहीं मिल पाता। तो प्राय देखा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों के किसान ऋण के लिए व्यापारी के पास जाते हैं। तो व्यापारी के पास जाएँगे, जिससे इन किसानों को अपनी कृषि उपज को उसी व्यापारी के पास ही बेचने की मजबूरी बन जाती है, जिससे किसान की विक्रय शक्ति में कमी आती है। आप मान के चलो, जैसे मान लो आपको जितने जब तक किसान को की फ़सल बिकी नहीं, तब तक उसको अपने घर चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। तो पैसा क्या है, वो किससे आएगा? उसको अगर बैंकिंग सुविधाओं का अभाव होने के कारण, साख सुविधाओं का अभाव होने के कारण कि जो है, वो पैसा अगर किसी व्यापारी से लेगा, किसी आड़ती से लेगा तो क्या होता है कि वो पैसा जिससे लेता है उसी को अपनी फ़सल बेचनी पड़ती है। तो जिस समय वो फ़सल बेचता है तो उसको उसका जो मुँह मांगा दाम नहीं मिल पाता, अर्थात उसकी विक्रय शक्ति में कमी आ जाती है। एक और बहुत बड़ी कमी इसमें है जो मंडी, मंडियों की कुरीतियाँ, क्योंकि किसान को जो है अपना जो जितना भी फ़सल होती है, जितनी भी उपज होती है, वो कहाँ बेचनी पड़ती है? मंडियों में। तो भारत में बहुत सी मंडियाँ अभी भी नियमित नहीं है। इन अनियमित मंडियों में अनेक तरह की अनियमितताएँ देखी जाती हैं, जैसे तराजू बाट में गड़बड़ी होना, अर्थात जो उनको जो उपज है वो असली तुलती नहीं कि कितनी उपज है, तो उसमें गड़बड़ी होने के कारण क्या होता है, वो ज़्यादा फ़सल भी जो है उनकी कम आंकी जाती है। उपज के एक अच्छे भाग को नमूने के रूप में निकाल लिया जाना, जैसे उन्होंने देखा कि भाई क्या लाए हो, क्या क्या उपज है, तो उसको जो सैंपल के रूप में जो है वो एक अच्छे से भाग को उसको निकाल लेते हैं, तो फिर उनको, फिर किसान को उसमें नुकसान होता है। मूल्य का निर्धारण करके आड़ती और क्रेताओं के हाथ में होना, और मूल्य वो खुद निर्धारण नहीं करते हैं, वो क्या होता है, आड़ती और जो खरीदने वाले उनके हाथ में होता है जितने का होता है, क्योंकि मंडियों में जो है उनके हाथ में ज़्यादा कुछ नहीं होता है, इसलिए जो है आड़ती और जो क्रेता होते हैं वही उसका दाम लगाते हैं। दलाल का सदा क्रेता के पक्ष में कार्य करना, और जो दलाल होता है वो जो खरीदने वाले हैं उसके पक्ष में कार्य करता है, जिससे कि किसान को जो है असली उपज का जो असली भाव है वो नहीं मिल पाता। विवाद की स्थिति में किसान के हितों की रक्षा करने वाला इन मंडियों में कोई ना होना। तो अतः ये सब जितने भी मैंने आपको बातें बताई, ये सब क्या मंडियों की कुरीतियाँ हैं। तो इसलिए ये सवाल आप ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि कृषि विपणन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में इस बार ज़रूर आ सकता है। अब हम दूसरे प्रश्न में आते हैं कि जैविक कृषि क्या है, इसके लाभों तथा सीमाओं की विवेचना कीजिए। ये प्रश्न भी जो है वैसे भी एक ज्वलंत प्रश्न है और और ये जो है अक्सर बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है कि जैविक, क्योंकि आजकल जो है रासायनिक खेती के ऊपर जैविक कृषि जो है को प्रेफर किया जा रहा है, इसलिए ये क्वेश्चन जो है अक्सर एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो जैविक कृषि से अभिप्राय कृषि की ऐसी प्रणाली से है जिसमें रासायनिक खादों एवं कीटनाशक दवाओं का प्रयोग ना हो, बल्कि उसके स्थान पर जैविक खाद या प्राकृतिक खादों का प्रयोग हो। तो ऐसा जो है कि जैविक कृषि में हम मान के चलते हैं कि हमें रासायनिक खादों और कीटनाशक दवाओं से का प्रयोग नहीं करना है, इनसे छुटकारा पाना है और प्राकृतिक जो जिस स्थान पर खेती हो रही है वहाँ से प्राकृतिक जैविक खाद या प्राकृतिक खादों का प्रयोग करना चाहिए। ये कृषि की एक पारंपरिक विधि है जिसमें भूमि की उर्वरता में सुधार होने के साथ पर्यावरण प्रदूषण भी कम होगा। जैविक कृषि पद्धतियों को अपनाने से धारणीय कृषि, जैविक विविधता संरक्षण आदि लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। जैसे धारणीय कृषि जो है कि हम अपने लिए भी रखें और आने वाली पीढ़ी के लिए भी रखें, तो ज़मीन में जो है ज़मीन खराब ना हो, ज़मीन की जो उर्वरता बनी रहे। फिर इस तरीके से जो है जैविक कृषि जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए किसानों को प्रशिक्षण देना महत्वपूर्ण है, क्योंकि जैविक कृषि जितना ज़्यादा हम अगर प्राकृतिक चीज़ों का, प्राकृतिक खादों का प्रयोग करेंगे, उतना ही ज़मीन की जो उर्वर, जो उर्वरता जो होती है वो बढ़ेगी और मेंटेन रहेगी, उसमें कमी नहीं आएगी। तो इसलिए जो जैविक कृषि जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हम पढ़ते हैं जैविक कृषि के लाभ। सबसे पहला जैविक कृषि का लाभ है गैर नवीनीकरण संसाधनों का त्याग, अर्थात जो non renewable sources of energy है उनका ये त्याग करता है। जैविक कृषि में उन रासायनिक साधनों का प्रयोग नहीं होता जो पेट्रोल आधारित होता है। कितने ही पेस्टिसाइड्स और खाद जो होती है वो रासायनिक खाद जो होती है वो पेट्रोकेमिकल्स पे आधारित होती है, और जो पेट्रोल आपको मालूम है कि एक ऐसा फ्यूल है जो नॉन रिन्यूएबल या गैर नवीनीकरण है, तो ये जल्दी ही ये खत्म हो जाएगा अगर इसको हम ज़्यादा यूज़ करेंगे तो। और दूसरा इसका जो लाभ है कृषि, जैविक कृषि का लाभ है वो स्वास्थ्यवर्धक एवं स्वादिष्ट भोजन। भोजन जो होता है वो स्वास्थ्यवर्धक भी होता है और स्वादिष्ट भी होता है। हाल के अध्ययन से पता चला है कि जैविक तरीके से उत्पादित भोजन रासायनिक कृषि से तैयार भोजन की तुलना में अधिक स्वादिष्ट एवं स्वास्थ्यवर्धक होता है। आजकल बहुत चलन भी चल गया है इसका कि ऑर्गेनिक फूड खाने का। तो हालाँकि इसके भी उत्पादों की तुलनात्मक कीमत अधिक है, पर धीरे धीरे जो है इसकी मांग बढ़ रही है, क्योंकि लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति जो है सचेत हो रहे हैं, तो वो इस ओर बढ़ रहे हैं जैविक जो जो जैविक उत्पाद है उनकी ओर। तो ये दो लाभ इसके हैं और तीसरा लाभ जो है, जैविक कृषि का जो तीसरा लाभ है वह पर्यावरण के लिए ये अनुकूल होता है। पर्यावरण के लिए अनुकूल कैसे होता है? क्योंकि इससे कि जो होता है, भूमि के जल स्तर में वृद्धि होती है। जो वाटर टेबल होता है जो है, वो जो होता है उसमें वृद्धि होती है। मिट्टी, खाद्य पदार्थ और ज़मीन में पानी के माध्यम से होने वाले प्रदूषण में कमी आती है। जितना ज़्यादा आप रासायनिक खाद यूज़ करोगे, उससे क्या होगा, मिट्टी भी खराब होगी। जो जो हम खाएँगे, जो पदार्थ जो उपज होती है, वो उसमें भी जो है ज़्यादा केमिकल्स पाए जाते हैं। और ज़मीन में जो पानी होता है, क्योंकि जितना भी ये केमिकल्स होता है, जब बारिश आती है, धुलता है और सीधे जो है वो ज़मीन पे मिल, के पानी में मिल जाता है। और दूसरा जो है, उससे ज़मीन के अंदर जो पानी आता है, उसमें भी प्रदूषण फैलता है। कचरे का उपयोग खाद बनाने में होने से बीमारियों में कमी आती है। अगर हम जैविक कृषि का इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, इससे जो है कचरे का उपयोग और खाद बनाने में आ, करेंगे अगर कचरे को, तो उससे क्या होगा कि उन जो कचरे से बीमारी होती है वो भी कम होगी और उससे क्या होगा, खाद बन जाएगी। फ़सल उत्पादन की लागत में कमी एवं आय में वृद्धि होती है। फ़सल उत्पादन की लागत क्योंकि जो है खाद वगैरह जो है आपको खरीदनी नहीं पड़ेगी। ये गाय भैंस जो पालते हैं गाँव में, वही किसान, उसी से जो है उनका जो है खाद बन जाएगी, तो उससे उनकी आय में वृद्धि होती है। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार की स्पर्धा में जैविक उत्पाद की गुणवत्ता का खरा उतना उतरना, तो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में भी जो है आप देखोगे कि जैविक उत्पाद जो है वो ज़्यादा उसकी मांग बढ़ रही है। तो इससे हम कह सकते हैं कि जैविक कृषि जो है पर्यावरण के लिए बहुत अनुकूल है। जैविक कृषि का जो चौथा लाभ है वो मिट्टी के लिए है कि मिट्टी जो होती है उसकी दृष्टि से देखा जाए तो जैविक कृषि बहुत लाभप्रद होती है। जैसे जैविक खाद के उपयोग करने से भूमि की गुणवत्ता में सुधार आता है। जो भूमि होगी उस, उसमें जो है खाद का, अगर जैविक खाद का हम इस्तेमाल करेंगे तो उसकी गुणवत्ता बढ़ेगी। भूमि की जल धारण क्षमता बढ़ती है। जैसे पहले ही बताया मैंने आपको, जितना ज़्यादा आप रासायनिक खाद को आप छोड़कर जैविक खाद इस्तेमाल करेंगे, जैविक कृषि को अपनाएँगे, तो भूमि की जल धारण क्षमता भी बढ़ जाएगी। भूमि से पानी का वाष्पीकरण कम होगा। तो ये सब जो है ये मिट्टी को इस तरीके से जैविक कृषि लाभ पहुंचाती है। और फिर जो है कृषकों की दृष्टि से लाभ कि आखिर किसान जो है, मेन जो किसान जो ये खेती कर रहा है उसको भी लाभ होना चाहिए। तो उसको कैसे लाभ होता है? भूमि की उपजाऊ क्षमता में वृद्धि हो जाती है और सिंचाई अंतराल में वृद्धि होती है। रासायनिक खाद पर निर्भरता कम होने से लागत में कमी आती है, उसको फायदा होगा कि लागत कम आ रही है। और फिर जाकर फसलों की जो उत्पादकता में उसमें भी वृद्धि पाई जाती है कि जो उत्पादकता, जब अगर हम जितना भी हम जैविक खाद इस्तेमाल करेंगे, जैविक तरीका इस्तेमाल करेंगे, उससे क्या होता है, उत्पादकता में वृद्धि आती है।
जैविक कृषि के हमने लाभ देखे, बहुत लाभप्रद भी है, पर जैविक कृषि की कुछ सीमाएँ भी हैं। जैसे शुरुआती वर्षों में जैविक कृषि से होने वाले पैदावार आधुनिक कृषि खेती से कम होते हैं। और जब शुरू शुरू में आप जैविक कृषि को अपनाओगे तो हो सकता है कि आपकी पैदावार जो आधुनिक खेती है उससे जो है कम हो। दूसरा, जैविक उत्पादों के रासायनिक उत्पादों की तुलना में जल्दी खराब होने की संभावना रहती है। जो जैविक उत्पाद होते हैं, जो हम जैविक कृषि से जिन उत्पादों का हम उत्पादन करते हैं, वो रासायनिक उत्पादों की तुलना में जल्दी खराब हो जाते हैं। फिर जैसे आजकल आपने देखा होगा कि कुछ बेमौसमी फल, बेमौसमी सब्जी आपको मिल जाती है, तो जैविक खेती में बेमौसमी फलों का उत्पादन बहुत सीमित है, ज़्यादा हम नहीं कर सकते क्योंकि कमी है। अभी क्योंकि जैविक उत्पाद थोड़े महँगे हैं, इसलिए सब लोग जैविक उत्पादों की ओर अभी नहीं जा रहे हैं, तो इस वजह से जो है उनका बाजार अभी छोटा है। जैविक कृषि श्रम प्रधान होती है, इसलिए इसमें अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है। अब जैविक कृषि क्या है, श्रम प्रधान है, मतलब उसमें ज़्यादा श्रम, क्योंकि हम टेक्नोलॉजी कम इस्तेमाल कर रहे हैं तो ज़्यादा हमको क्या चाहिए होगा, ज़्यादा लोग चाहिए होंगे, ज़्यादा श्रमिक चाहिए होंगे काम करने के लिए। तो इसलिए जब अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है तो ये जो है इसकी जो इसका क्षेत्र जो होता है गाँव तक ही सीमित हो जाता है। तो जैविक कृषि बहुत अच्छी है और धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, पर कुछ सीमाओं के साथ।
तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.